रमश्कार दोस्तों कैसे हैं आप सबी लोग जैसे की कई स्टूडेंट्स कई लोगों के मेसेज कॉमेंट्स थे की सर प्लीज आप इंस्टिटूशनल जे आरेफ जिसके की बारे में मैंने डिटेल में कुछ बताया था कुछ इंट्रोड़क्शन दिया था पुराने वीडियो है बिकॉज ये फैलोशिप किसी को नहीं पता होती इविन मैं आपको बता रहा हूं कई ऐसे केस मेरे सामने थे इविन आई गॉट तो नो अट आप जरूरी है बिकॉज आने वाले टाइम में यूल गोइंग तो गेट रेजिस्टर फॉर यूर पी एसडी और फैलोशिप एक फैनेंशल सपोर्ट बहुत जरूरी होता है तो देखिए अगर मैं B.H.U की बात करूँ तो हर इंस्टिट्यूट में एक खुद की फैलोशिप होती है जो जब वो पी एसडी में रेइस्ट्रेशन ले लेता है तो उसके बाद उसको एक्टिवेट कराने के आप्शन्स होते है जैसे कि B.H.U एक Central Universities है जितनी भी Universities है सब UGC Approved होती है So UGC खुद एक फैलोशिप देता है इंस्टिट्यूशन को उनिवर्सिटीज को कि अपने स्टूडेंट्स को वो एक Personal Fellowship दे अगर उनके पास कोई Exam Qualify या External Funding नहीं है तो इसी तरीके से इंस्टिट्यूट के पास भी B.H.U के पास भी UGC की Fellowship है बट उसका पहला क्राइटेरिया है आपको PhD में Registration लेना होगा तो जब आप PhD में Registration लेते हो इधर थ्रूग Gate Qualified और थ्रूग LS नेट-LS तो इन दोनों केस में इन दोनों ही केस में आपको कोई External Fellowship नहीं मिलेगी आपको सिर्फ PhD में Registration मिलेगा अगर आपने Gate Qualified किया है विकास गेट भी कोई Fellowship नहीं देता और नेट-LS भी नहीं देता तो उस केस में आपको क्या करना है पहले तो आपको PhD में Registration लेना है Registration लेने के बाद जिस दिन से आप Registration लोगे तो Institute के पास दो Fellowship होती है एक तो होती है Research Fellowship तो Research Fellowship का Amount थोड़ा कम है that is 8,000 per month plus 10,000 rupees of contingency funds ठीक है तो ये by default day 1 से active हो जाएगी इसके लिए कोई application नहीं चाहिए और आपको just अपने department से office में letter भेजना होता है So this is one of the fellowship जिसका की amount कम है but मैं बात करूँगा JRF की जिसको की बोलते हैं UGC-BHU-JRF Means ये UGC ने university को दिया है और ये अलग-अलग institute जैसे universities के अंदर हमारी university में 3-4 institute है उन institute में अलग-अलग JRF हैं तो उन JRF limited number होता है किसी institute के पास 10 होगा, किसी के पास 5 होगा, किसी के पास 6 होगा तो आपको पता करना है कि आपके institute में कितने JRF की seat है और कितने available है तो ये JRF का amount जो है वो बिलकुली equivalent होता है that is 31,000 start होगा और 35,000 इसका SRF amount होगा so 31,000 दो साल के लिए फिर ये convert हो जाती है SRF के अंदर जो की 3 साल चलती है तो इसका benefit आप 5 साल ले सकते हैं अगर आप net JRF नहीं निकाल पाए हैं तो तो इसके लिए आपको क्या करना है आपको पता करना है कि आपके institute में कितनी JRF vacant है ये कैसे पता चलेगा आपके dean office से आपको dean office में पता करना है कि institutional JRF कितनी seats खाली है I want to apply for the same position so जब seat vacant होती है तो application आता है और application आने के बाद आप उसको apply कर देते हो जैसे मैंने बोला अलग-अलग institute में इसका number अलग-अलग vary करता है किसी में 5, किसी में 10, etc. आपको इसको activate कराना होता है dean office से वहाँ पे notice निकलेगा या फिर BHU की website पे ये positions आएंगी तो उसको आपको apply करना है then second step आप इसका interview होगा on the basis of your profile, academic and research you will get these types of very good amount of fellowship आप select होगे JRF के लिए 5 साल के लिए अब मैं बताता हूँ इसके बहुत ही अच्छे benefit सबसे अच्छी चीज है कि इसमें कोई break नहीं है आपकों कोई break क्या है break मतलब कुछ fellowships में ऐसा होता है आप progress report भेजोगे तो पैसा आने में 6 महीने, 4 महीने का time लग जाता है बट ये आपका monthly 5 साल तक पैसा आएगा there is no break, no progress report क्योंकि ये university की खुद की fellowship है आपका कोई project fund इसमें नहीं लगा हुआ है got it, on time मिलती है progress report की कोई जरूरत नहीं है और equal amount है और ये srf में convert automatic हो जाएगा तो अगर आप इस चीज़ में टेंशन में हैं तो बिल्कुल भी tense मत होए और institute में जाने के बाद institutional jrf के बारे में पता कीजिए और और पता कीजिए और कौन-कौन सी बाहर की fellowships है जो आप available कर सकते हैं अगर ये information useful लगी हो तो like का button दबाना मत भूलन और चैनल को subscribe कर देना Thank you